नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। तो दोस्तों आज हम करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हिंदी के। तो दोस्तों बस आप वीडियो को पूरा देखें। तो क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है और वीडियो को लाइक शेयर आप जरूर कर दें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है, अमरस किसका पर्यायवाची है? अमरस किसका पर्यायवाची है? प्रेम, दया, संतोष, क्रोध। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका क्रोध। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी क्रोध। दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, मदन सलाका किसका पर्यायवाची है? मदन सलाका किसका पर्यायवाची है? कौआ, चिड़िया, कोयल, कबूतर। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो मदन सलाका दोस्तों किसका होता है? कोयल का। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, इंद्रजय, इंदु, जितेंद्रिय, इंद्रजीत। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों बताएं इसका आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी इंद्रजीत। क्या हो जाएगा दोस्तों? इंद्रजीत। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, घटनाओं का कालक्रम से क्या गया वर्णन कहलाता है? घटनाओं का कालक्रम से किया गया वर्णन कहलाता है इतिवृत्त, कहानी, संस्मरण, नाटक। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इतिवृत्त। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, उपकार का विलोम शब्द बताएं। उपकार का विलोम शब्द बताएं। अनिष्ट, विनिष्ट, उपकार, परोपकार। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी उपकार। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी उपकार इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, अभियुक्त का विलोम क्या होगा? अभियुक्त का विलोम क्या होगा? निरपराध, योगी, भोगी, अभियोगी। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। अभियुक्त का विलोम दोस्तों क्या हो जाएगा? तो बताएं अभियुक्त का विलोम क्या होगा। दोस्तों अभियुक्त का विलोम हो जाएगा आपका ऑप्शन ए निरपराध। क्या हो जाएगा दोस्तों? निरपराध। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिभावक में कौन से उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अभिभावक में कौन से उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी अभी ये प्रयोग हुआ है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, अध्ययन में उपसर्ग बताइए, अध्ययन में उपसर्ग बताइए। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। अध्ययन में उपसर्ग क्या होगा? अ, अति, अधि, अप। तो बताएं दोस्तों, चार ऑप्शन आपके सामने। तो अध्ययन में उपसर्ग हो जाएगा दोस्तों आपका अधि। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी अधि, इसका बिल्कुल राइट आंसर। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या होगा? उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या हुआ? उद प्लस जल, उद प्लस ज्वल, उत प्लस जल, उत प्लस ज्वल। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है जयशंकर प्रसाद की कामायनी किस वर्ष प्रकाशित हुई? जयशंकर प्रसाद की कामायनी किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो दोस्तों ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो आपको बताना है 1924, 1930, 1936, 1950। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 1936। कब दोस्तों? 1936 इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है वीणा किस कवि कवित्री का काव्य संग्रह है? वीणा किस कवि कवित्री का काव्य संग्रह है? सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सुमित्रा नंदन पंत। कौन हो जाएंगे दोस्तों? सुमित्रा नंदन पंत। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ पंचवटी किस कवि की रचना है? पंचवटी किस कवि की रचना है? मैथिली शरण गुप्त, रामधारी सिंह दिनकर, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो बताएं दोस्तों इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त। कौन हो जाएंगे दोस्तों? मैथिली शरण गुप्त। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है काली आंधी किस रचनाकार की कृति है? काली आंधी किस रचनाकार की कृति है? धर्मवीर भारती, राजेंद्र यादव, भगवती चरण वर्मा, कमलेश्वर। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी कमलेश्वर। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, इसको हम जूम कर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है काली आंधी की पृष्ठभूमि में कौन सी घटना है? काली आंधी की पृष्ठभूमि में कौन सी घटना है? भारत चीन युद्ध, भारत विभाजन, गुजरात नरसंहार, आपातकाल। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपातकाल, ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है आठ आठ आंसू बहाना मुहावरे का अर्थ है। आठ आठ आंसू बहाना मुहावरे का अर्थ है विचलित होना, बुरी तरह पछताना, संकट आना, विनाश होना। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी, बुरी तरह पछताना। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्न में कौन मात्रिक छंद नहीं है? निम्न में कौन मात्रिक छंद नहीं है? चौपाई, रोला, हरिगीतिका, सवैया। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, सवैया। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्न में कौन वार्णिक छंद नहीं है? निम्न में कौन वार्णिक छंद नहीं है? कवित, मालिनी, मंदाक्रांता, कुंडलिया। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, पढ़ें क्वेश्चन को। निम्न में कौन अर्थालंकार नहीं है? निम्न में कौन अर्थालंकार नहीं है? उपमा, रूपक, यमक, उत्प्रेक्षा। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यमक। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी यमक इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि आचार्य भरत के अनुसार स्थायी भाव की संख्या कितनी है? आचार्य भरत के अनुसार स्थायी भाव की संख्या कितनी है? आठ, नौ, तैंतीस, उनचास। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नौ। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी नौ। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, कोणार्क और पहला राजा किसकी प्रसिद्ध कृति है? कोणार्क और पहला राजा किसकी प्रसिद्ध कृति है? अमृतलाल नागर, जगदीश चंद्र माथुर, मोहन राकेश, हबीब तनवीर। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, जगदीश चंद्र माथुर। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जांच कर तू शीस दे देकर जवानी। इन पंक्तियों में कौन सा रस रचित होता है? वीर रस, विभत्स रस, रौद्र रस, श्रृंगार रस। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए वीर रस। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रकाश के सामने अंधेरा टिक ना सका, प्रकाश के सामने अंधेरा टिक ना सका, ये किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य, उपवाक्य। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, प्रकाश के सामने अंधेरा टिक ना सका। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, कौन सा शब्द शुद्ध है? तो दोस्तों ये पुनर्जागरण लिखा हुआ है, तो बताएं कौन सी में शुद्ध लिखा हुआ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या? ऑप्शन डी, ऑप्शन डी में सही लिखा हुआ है दोस्तों पुनर्जागरण। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, नाक का बाल होना किस मुहावरे का अर्थ है? नाक का बाल होना किस मुहावरे का अर्थ है? परेशान करना, घृणा करना, अधिक प्यार होना, प्रतिष्ठा देना। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, अधिक प्यार होना। क्या हो जाएगा दोस्तों? अधिक प्यार होना इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द परि उपसर्ग में निर्मित है? निम्नलिखित में कौन सा शब्द परि उपसर्ग में से निर्मित है? पराक्रम, प्रकाश, परिवर्तन, प्रभाव। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो दोस्तों यहाँ पर आपकी क्वेश्चंस हो जाते हैं कंप्लीट। 25 क्वेश्चन दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको प्रोवाइड करा दिए हैं सिर्फ 10 मिनट में। दोस्तों अब आपको वीडियो ये कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you all.